हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? और मैं यहाँ पर आपका स्वागत करता हूँ इस सेशन में ज़बरदस्त। और मैं आपको एक बात बता दूँ, आज मेरे हाथ में क्या है देखिए, ये मेरे हाथ में है, देखना एक बार, ये एक गिफ्ट आया मेरे पास unacademy से, हैप्पी न्यू ईयर। तो इस गिफ्ट की एक वीडियो बनाई है मैंने, आपको दिख जाएगी जल्दी। कैमरे की स्क्रीन को देखो उधर। तो ये है happy new year gift from Unacademy. लेकिन आज हम पढ़ेंगे Microscope, और Microscope का जबरदस्त आ रहा है सही। और बच्चों आपको आवाज़ सही आ रही है क्या? एक बार आवाज़ चेक कर लीजिए मेरी, कोई दिक्कत तो नहीं है आवाज़ में। तो क्या हो सकता है इस डब्बे के अंदर, आप बता सकते हो मुझे? इस डब्बे के अंदर क्या हो सकता है? अरे वो एक्सपोजर खुला हुआ है इसमें, ये देखिए इस डब्बे के अंदर क्या हो सकता है वो आप मुझे बताइए। और सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा आज Microscope के बारे में सब कुछ, और Microscope हमारी क्या होती है, Microscope का क्या मीनिंग है, Microscope का कौन सा क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, वो सब चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, Microscope के सारे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और ये एक छोटा सा बॉक्स है मेरे पास, आवाज़ सही आ रही है बच्चों? गुड आफ्टरनून रिया बाड़ीवाल, गुलाम शुबानी। चॉकलेट नहीं है इसमें, ये एक हैप्पी न्यू ईयर गिफ्ट आया मेरे पास, इसका मैंने पूरा अनबॉक्स किया है, मैंने खोल लिया डब्बा बेसिकली, और इसको मैं खोल के इसकी वीडियो बनाई है, और उस वीडियो को आप देखना। और उस वीडियो में एक चीज़ ऐसी है इस डब्बे के अंदर जो मैं आपको गिव अवे करने वाला हूँ, आपको जो सबसे अच्छा कमेंट करेगा इस वीडियो पर, उस वीडियो पर जो मैं गिव अवे करूंगा। तो फिलहाल मेरे पीछे आपको कुछ फोटो दिख रहा होगा प्यारे बच्चों, मेरे पीछे जो फोटो है, कौन बच्चा है जो बता सकता है क्या चीज़ है? कोई बच्चा पूरी क्लास में विदाउट यूजिंग गूगल, गूगल मत देखना, लेकिन बिना गूगल देखे आप बता दीजिए कि इसमें मेरे पीछे के फोटो में क्या है। ठीक है सर, टर्म टू एग्जाम कब से स्टार्ट होंगे ट्वेल्थ के? अंकित यादव बेटा अभी डेट शीट नहीं आई है। संजना सर हम मेरा भी भूल गए भाई हैं। Founder of ATC army Saurabh Sharma, कैसे हो आप सब? Ankit Yadav good good afternoon. Tejashwi, Rajiv Kumar Thakur, cell, क्या बात है यार, होशियार बच्चे हो रहे हैं। तो सेल है या कुछ और है, ध्यान से देखिए डायग्राम पीछे, और Microscope के डायग्राम में मैंने क्यों दिखाया है। गुलाम शुबानी कह रहा है हेयर फोलासाइल्स, नो नो नो, थोड़ा सा सही हो, थोड़ा सही हो। कैंडी गुड आफ्टरनून। सलोनी, अच्छा सलोनी हो आप, ठीक है। Jyoti Dubey, Vijay Meena, Jyoti Dubey hi, stylish Rajput, Riya Badiwal, Karan Onkar, founder of ATC army, Rahul Yadav, hair, सब बच्चे हेयर बोल रहे हैं। सलोनी आजकल आप क्लास में नहीं आ रही हो स्पेशल में, कहाँ रहती हो बच्चे? तो ये जो फोटो है इसको किस तरह लिया होगा? ये एक्चुअल में हमारी बॉडी पे जो डेड स्किन होती है उसकी लेयर्स दिखाई गई हैं, डेड स्किन लेयर्स। और पप्पू को भी नहीं पता था, पप्पू को मैंने बताया अभी अभी, इसलिए पप्पू खुश हो रहा है। देखिए तो हमारी बॉडी की जो डेड स्किन लेयर्स होती हैं वो दिखाई गई हैं। बायोलॉजी के बच्चों को तो पता ही होगा कि ये असल में जो बायो वाले बच्चे होते हैं उनको पढ़ना पड़ता है सब चीज़ें। तो बायो में पढ़ाया जाता है कि जो डेड स्किन लेयर्स होती हैं वो क्या होती हैं, ठीक है। और मैं जरा पानी पी लेता हूँ एक मिनट। ये है हमारी Unacademy बोतल, ठंडा पानी है तो गर्म पानी पीना पड़ेगा। This is Unacademy बोतल, ये देखिए, ये देखिए, आह क्या सुंदर बोतल। इस पर स्टिकर चिपका दिया मैंने। बोतल एक्चुअली में प्लेन मिली थी बट मैंने इस पर स्टिकर लगाया है तो सुंदर लग रही है मेरे ख्याल से, है ना। तो Microscope से जो हमारी कंपाउंड Microscope होती है उसकी हेल्प से हम इसको पता लगा सकते हैं। डेड स्किन लेयर्स दिखाई हैं और दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्ग जो Microscope होती है उसका पता आप लगा सकते हो क्या? दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्ग Microscope कौन सी होती है? Who will tell me the strongest microscope in the world? Strongest, strongest, hi Karan Onkar, microscope of world, दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्ग Microscope कौन सी है? कौन बच्चा बताएगा? एनीबडी? और उसका नाम क्या है और क्या वो इंडिया में है या नहीं, आपको बताना है। दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्ग Microscope कौन सी है और क्या हमारे देश में है क्या? तेजस्वी ने आंसर दिया है, गुलाम शुबानी ने आंसर दिया है, अल हबीबी कौन कह रहा है, stylish Rajput, hello Isha, Mahi Jain, electron microscope is the correct answer. Raunak Kumar, electron microscope is the strongest microscope. और we can say कि जो इलेक्ट्रॉन Microscope होती है दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्ग Microscope मानी जाती है। और ये जो आप फोटो देख रहे हो एक्चुअल में ये डेड स्किन सेल्स हैं और डेड स्किन की लेयर्स दिखाई गई हैं और इलेक्ट्रॉन Microscope से हम डेड स्किन के भी फोटो खींच सकते हैं। मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया कि इलेक्ट्रॉन Microscope से हम क्या-क्या कर सकते हैं। अब देखिए, आज ray optics का Microscope पढ़ाऊंगा मैं। Optical Instrument चैप्टर जो है हमारा Optical Instrument, उसमें Microscope पढ़ाऊंगा class 12 term 2। अभी जो मैंने सैंपल पेपर देखा है आपका, उसके हिसाब से ऑप्टिक्स में से, Optical Instrument में से काफ़ी ज़्यादा सवाल आने वाले हैं, तो उस हिसाब से हम पढ़ाई करेंगे, ठीक है। और देखिए, मैं आपका physics educator Anurag Tyagi, MSc physics, electronics, BEd, PGDCA, more than 8 years of experience of teaching. और ये है हमारा Unacademy 11 12, अ, टेलीग्राम चैनल, इसको आप जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप ज्वाइन कर लीजिए इसको, तो आपको यहाँ पर सारी अपडेट मिलती रहेंगी। बग्स बाउंड्री प्रोग्राम, अगर कोई भी आपको इनअप्रोप्रिएट कंटेंट दिखता है तो अगर आपको कुछ भी गलत लगता है तो आप रिपोर्ट कर सकते हैं और प्राइज भी जीत सकते हैं।
ये है सबसे मेन बात जो मैं आपको बताना चाहता हूं। Unacademy के दो प्रोग्राम होते हैं जिनसे आप पढ़ाई कर सकते हो, एक प्लस और एक आइकॉनिक। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है और सजेशन भी है as a teacher, brother, mentor कि आप Unacademy का प्लस या आइकॉनिक कोर्स ले लें अपने हिसाब से, जो भी आपको सही लगे, और इसके साथ आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा और मेरी तरफ से गिफ्ट मिलेगा, that will be my रामबाण physics नोट्स जो स्पेशल मैंने आपके लिए तैयार किए हैं। और करण ओनकार आपको नोट्स बहुत जल्दी मैं दे दूंगा, सो आप बिल्कुल नाराज मत होना, ठीक है। अगर प्राइसिंग की बात करते हैं बच्चों, प्राइसिंग यहां पर बहुत कम है। अगर कोई बच्चा 6 महीने का कोर्स लेता है, ये देखिए 6 महीने का कोर्स कितना सस्ता है, 6 महीने का कोर्स प्लस का दस हजार रुपए का है टोटल। लेकिन अगर ATC 10 कोड आप लगाते हो तो नौ हजार रुपए का आपको ये पड़ता है, प्लस आपको रामबाण नोट्स और गिफ्ट फ्री मिलता है। तो मेरा आशीर्वाद मिलेगा आपको। तो जो बच्चे इस कोड को यूज कर रहे हैं उनके लिए बहुत बहुत thank you, और जो करने वाले हैं उनका मैं वेट करूंगा कौन कौन बच्चा ATC 10 कोड यूज करके लेता है। और अगर आप एक साल का ले लेते हो तो आपको 6 महीने का एक्स्ट्रा मिल जाता है। आइकनिक का भी बहुत सस्ता है, 3 महीने का और 6 महीने का कोर्स देखते हैं। 3 महीने का कोर्स आइकनिक केवल बारह हजार रुपए का, यहां से आप स्टार्ट कर सकते हो। पर ATC 10 कोड लगाने के बाद ये बच्चों केवल 10,000 का रह जाता है। आप मुझे बताइए, इतने बढ़िया बढ़िया एजुकेटर किसी एक प्लेटफॉर्म पर पूरे इंडिया के अंदर कहीं नहीं आपको मिलेंगे इस प्राइस पर। और देखिए ये प्राइस अच्छे टीचर्स के लिए बेस्ट है, सबको मिल जाएंगे नोट्स, ठीक है, सबको नोट्स मिल जाएंगे। अब देखिए सब बच्चे यहां पर देखेंगे, माही जैन, कोमल, तेजस्वी, अगर जो बच्चे चैटिंग कर रहे हैं आपस में वो थोड़ा ध्यान दें। Unacademy कॉम्बैट स्कॉलरशिप टेस्ट क्या है? For success in CBSE class 11th and 12th registration चल रहा है। आपको 30 सवाल करने होते हैं 60 मिनट में, और सारे बच्चे ध्यान दें कि आपको इसमें प्राइज मिलते हैं एक साल का प्लस सब्सक्रिप्शन, 1 से 3 रैंक वालों को, रैंक 4 से 10 वालों को 75% की स्कॉलरशिप, रैंक 11 से 50 वालों को 50% की स्कॉलरशिप, रैंक 51 से 150 वालों को 25% की स्कॉलरशिप ATC 10 कोड के साथ। रिवार्ड्स मिलते हैं आपको 1 करोड़ रुपए तक के, और आप 100% स्कॉलरशिप भी जीत सकते हो। अब देखिए क्या कोई बच्चा ऐसा है आपको, आपके, आपके अंदर से या आपके जानने वाला जिसको पहली रैंक आई हो, गोल्ड मेडल और मेरिट सर्टिफिकेट मिलेगा, रैंक 2 सिल्वर मेडल और merit certificate, rank 3 bronze medal और मेरिट सर्टिफिकेट। और बच्चों अब सीरियस होना पड़ेगा क्योंकि जो सैंपल पेपर आया उसके हिसाब से लगता है पेपर टफ आएंगे आपके। टर्म 2 के पेपर की तैयारी ज़्यादा करनी पड़ेगी, खासकर वो बच्चे जिनका टर्म 1 अच्छा नहीं हुआ उनको टर्म 2 में उसको पूरा करने की कोशिश करनी चाहिए। तो इससे क्या फ़ायदा होगा आपको? इससे फ़ायदा होगा कि आपको अब जो आपका वेटेज है वो पूरा हो जाएगा। ATC 10 कोड के साथ आप इस वाले प्रोग्राम में हिस्सा ले लीजिए। ये जो फोटो आप देख रहे हो ये क्या चीज है? What is this? ये क्या है? कौन बच्चा आंसर देगा इसका?
Simple microscope, compound microscope, electron microscope, D none of these. एक ऑप्शन चूज करना है, एक ऑप्शन चूज करना है, इनमें से एक ऑप्शन ठीक है बस। सिंपल सा सवाल दिया मैंने आपको। ये चीज क्या है, डायग्राम मैंने बनाया है, इस डायग्राम से हमें क्या दिख रहा है? Simple microscope, compound microscope, electron microscope या नन ऑफ दीज। कौन बच्चा सही आंसर दे सकता है? डॉन में डेरिवेशन बेटा करवाता हूं स्पेशल क्लास में, सारे डेरिवेशन स्पेशल क्लास में करवाए जाते हैं और यहां भी करवाऊंगा मैं। जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। तो ये आंसर सही है बच्चों, compound microscope. The correct answer is compound microscope. Ray optics में ये जो आप फोटो देख रहे हैं कंपाउंड Microscope का फोटो है। अब थोड़ा आगे चलते हैं। अगर ये सवाल आता है एक नंबर का, क्योंकि जो सैंपल पेपर आया है उसमें आप देख सकते हैं सैंपल पेपर में जो क्वेश्चन दिए गए हैं उनके हिसाब से पता चलता है कि एक एक नंबर के क्वेश्चन ज्यादा आएंगे। तो पहला सवाल ऐसा आ सकता है, what are optical instruments? Optical instruments क्या हैं? Devices and instruments, devices and instruments have been designed utilising reflecting and refracting properties of mirrors, lenses and prisms. मतलब ऐसी कोई डिवाइस जो रिफ्लेक्शन या रिफ्रैक्शन पे काम करती हो, जिसके अंदर मिरर लगे हों, लेंस लगे हों या प्रिज्म लगे हों, उन सबको हम क्या बोलते हैं? Optical Instrument कहते हैं। उन सबको हम क्या बोलते हैं? Optical Instrument कहते हैं। अगर किसी डिवाइस के अंदर रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन हो रहा हो, देखिए any device, any device which is based, ये लिख देना आप, इसका आसान मैं बता रहा हूं, which is based on reflection, reflection, refraction and has been made, and has been made by using, and has been made by using, करण बेटा पढ़ लो, यहीं पढ़ लो, लेंसेज, मिरर्स और प्रिज्म्स, और प्रिज्म्स। तो आप एक बात ध्यान रखिए, अगर किसी भी, हाँ आज इलेवेंथ की क्लास होगी रात को नौ बजे, नए करण यहीं पढ़ो बेटा, ठीक है, अगर किसी डिवाइस में लेंस लगा हो, मिरर लगा हो या प्रिज्म लगा हो तो हम उसको क्या बोलते हैं? Optical Instrument बोलते हैं। और ये हमेशा या तो रिफ्लेक्शन पे बेस्ड होती है या रिफ्रैक्शन पर। ये देखिए बाइनोकुलर्स है, ये टेलीस्कोप, Microscope है, कैमरा है, ये लेंस है। एक जो मैग्नीफाइंग लेंस होता है, सिंपल मैग्नीफाइंग लेंस को ही हम क्या बोलते हैं? सिंपल मैग्नीफाइंग लेंस को ही हम बोलते हैं बच्चों सिंपल Microscope. अगर कोई आपसे पूछे व्हाट इज सिंपल Microscope, तो आप क्या बोलोगे? सिंपल मैग्नीफाइंग लेंस को ही हम सिंपल Microscope बोलते हैं। जिन बच्चों ने अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किया वो लाइक कर दें सारे बच्चे, एक बार सारे बच्चे लाइक कर दीजिए। Devices and instruments have been designed. Devices and instruments have been designed utilizing reflecting and refracting properties of mirrors, lenses and prisms. ये आप समझ लीजिए। तो अब आपको अच्छी तरह समझ में आ गया व्हाट आर Optical Instruments। एक नंबर का क्वेश्चन आएगा, ऐसे इंस्ट्रूमेंट जिनमें रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन यूज हो रहा हो, जिनमें लेंस या मिरर यूज हो रहे हो, उनको हम बोलते हैं Optical Instruments। क्या बोलते हैं उनको हम? Optical Instruments। क्लियर? अब नेक्स्ट चलते हैं। एक सवाल पूछूँगा मैं आपसे, सब बच्चे ध्यान देना उस सवाल के ऊपर। An optical instrument, an optical instrument can use the following concepts. Can use the following concepts. Option A, option B, option C, option D. कौन कौन सी concept? Reflection, B refraction, dispersion, all, all above. तो बताओ एक Optical Instrument इनमें से कौन कौन सी कॉन्सेप्ट यूज कर सकता है? रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, डिस्पर्शन या all above. Founder of ATC army Karan Onkar, D, Sabreen Musoor, stylish Rajput, Raunak Kumar, Tejasvi D, very good, Riya Badiwal D, hello Riya, Vijay Meena, Tejasvi, Kareena, stylish Rajput, Ghulam Subhani, Riya Badiwal, सब लाइक करो। थैंक यू बच्चों लाइक करने के लिए। करण ओनकार कह रहा है लाइक कर दीजिए, अभी भी काफ़ी बच्चों ने लाइक नहीं किया है। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों? इसका आंसर होगा रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन और डिस्पर्जन, ऑल अबाउट। तो इसका सही आंसर होगा डी। क्या आंसर होगा इसका? डी आंसर होगा।
ऑप्टिकल डिवाइसेस और इंस्ट्रूमेंट क्या क्या होते हैं? पेरिस्कोप होती हैं, जो पनडुब्बी होती है, पनडुब्बी में एक ऊपर मशीन लगी होती है, एक डिवाइस लगी होती है। तो जब पनडुब्बी ऊपर देखना चाहती है तो पनडुब्बी पानी से ऊपर नहीं आती, क्योंकि उससे क्या होगा, अगर पनडुब्बी पानी से ऊपर आई तो दुश्मन उसको हिट कर सकता है। तो पेरिस्कोप लगाते हैं। पेरिस्कोप एक डिवाइस होती है जो पनडुब्बी से बाहर देखने के काम आती है बच्चों। और एक डिवाइस है हमारी टेलीस्कोप। टेलीस्कोप से हम क्या काम करते हैं, क्या आप बता सकते हो? टेलीस्कोप यूज कहाँ होती है? बाइनोकुलर्स, ये तो घरों में भी होते हैं, कई बार मेरे पास भी है। बाइनोकुलर्स क्या होता है? बाइनोकुलर एक डिवाइस है, इसका यूज आप मुझे बताएंगे क्या करते हैं। कैलिडोस्कोप आप घर पे भी बना सकते हो। कैलिडोस्कोप में अलग-अलग एंगल पर मिरर लगे होते हैं और इससे हम मतलब देख सकते हैं काफ़ी अलग-अलग त-, मतलब आप किसी चीज़ को डायरेक्ट सामने ना कर साइड से भी देख सकते हो कैलिडोस्कोप की हेल्प से। और Microscope तो सबको पता ही है। ये जो फोटो आप देख रहे हो ये कौन सी Microscope है? जो फोटो में आप Microscope देख रहे हो ये Microscope कौन सी है बच्चों? Anybody? Which microscope has been shown in the photograph? Actually it is electron microscope. ये कौन सी Microscope है? Electron microscope. आंसर दिया करो। Telescope is used to see very distance object like planet star. Ghulam Shubani very good. Wipro Didu, दूर की चीज को देखने में। देखो गुलाम शुबानी के पास प्लस भी नहीं है, आइकनिक भी नहीं है, लेकिन ये बच्चा इतनी मेहनत करता है और अगर ये बच्चा कहीं प्लस ले ले तो ये बच्चा इतने अच्छे नंबर ला सकता है, सोच नहीं सकता है। बिना प्लस के भी इतना अच्छा कर रहा है, तो अगर ये प्लस ले लेगा गुलाम शुबानी तो बहुत ही अच्छा करेगा। ठीक है, तो क्या किसी के पास बाइनोकुलर है? बाइनोकुलर आपने फिल्मों में देखा होगा, उनको यूज करते हैं लोग, ऐसे दिखाते हैं दूर देखने के लिए, टेररिस्ट भी आर्मी भी ऐसे देखते हैं ना दूर। तो बाइनोकुलर्स, बाइनोकुलर्स का यूज कहाँ करते हैं? जहां हमें कम एरिया में दूर तक देखना पड़े, छोटी सी होती, ठीक है। और Microscope टेली कई तरह की होती है, सिंपल और कंपाउंड, और क्या होती है, एक होती है electron microscope. One of the most important optical device the nature has endowed us with. अब मैं एक सवाल पूछूंगा आपसे, मोस्ट एडवांस, कौन बच्चा आंसर देगा इसका? Most advance natural, most advance natural optical instrument, optical instrument is. बच्चों 4:45 पीएम पर मेरा प्लस कोर्स है, आप आ सकते हैं सब बच्चे, जिनको भी Physics को ढंग में पढ़ना हो और जिनको पता हो कि खतरा कितना है टर्म 2 का। और ये ध्यान रखिए, मैं आपको क्लियर बता दूं, टर्म 2 ऑफलाइन होंगे और टर्म 2 होंगे, पेपर कैंसिल नहीं होंगे इस बार, तो आप ध्यान रखिए please. Option A microscope, question को ध्यान से पढ़ लेना। B telescope, C space telescope. 4:45 पर मेरा रोशनी कोर्स है, उसकी आज सेकंड क्लास है, आप आ जाना। डी ही आई, मैं ह्यूमन आई नहीं लिख रहा हूँ, आई लिख रहा हूँ, क्योंकि मुझे ये नहीं पता अभी तक कि क्या कोई ऐसा जानवर है क्या जिसकी आंख हमसे भी ज़्यादा एडवांस हो। तो इसका सही आंसर कौन बच्चा देगा? 4:45 पीएम पर मेरा कोर्स है प्लस का रोशनी कोर्स की सेकंड क्लास, तो इसका आंसर आएगा डी। ठीक है, एक क्वेश्चन और है, उसमें काफी इंटरेस्ट लगेगा आपको क्वेश्चन करने में। Human eye is of fill in the blanks megapixel. जब आप फोन लेते हो मेगापिक्सल कैमरा बताते हैं ना वो, तो ह्यूमन आई का मेगापिक्सल कितना होता है? A 60 megapixel, B 100 megapixel Samsung के बराबर, C 300 megapixel, D 500 megapixel. Human eye का लेंस कितने मेगापिक्सल का होता है, कौन बच्चा बताएगा? ये सवाल भी आ सकता है क्योंकि cbse कहती है हम आउट ऑफ बॉक्स क्वेश्चन देंगे, आउट ऑफ बॉक्स क्वेश्चन देंगे cbse वाले कहते हैं। जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। इसका आंसर भी क्या आएगा? डी आंसर आएगा। इसका आंसर भी क्या आएगा? डी। 500 मेगापिक्सल इसका आंसर होता है। और ये बच्चा कौन कहता है सब्जेक्टिव होंगे? यस बेटा, सब्जेक्टिव पेपर होगा। आपने सैंपल पेपर देख लिया होगा सब बच्चों ने। Riya Wadiwal, Tejasvi, B Y P W, Vijay Meena, Vishal Korak, Jyoti Dubey, Aryan Rajput sir term 2 का एग्जाम कब से होगा? बेटा अभी प्रैक्टिकल डेट नहीं आई है, जब cbse डेट बता देगी मैं आपको बता दूंगा। तो सब बच्चों को समझ में आ गया कि जो हमारी ह्यूमन आई होती है उसके मेगापिक्सल कितने होते हैं? 500 मेगापिक्सल होते हैं बच्चों। तो ये है हमारी आई जिसका डायग्राम आप देख सकते हैं। अभी ये जो हमारा आई का पूरा कॉन्सेप्ट था ये सिलेबस में नहीं है, तो लिख लो human eye is not in syllabus, human eye is not in syllabus, हटा दिया इसको सिलेबस, बट फिर भी इसका बेसिक पढ़ लिया, पढ़ लेना आप। रेटिना क्या होता है, मैकुला क्या होता है, कोरोइड क्या होती है, ऑप्टिकल नर्व क्या होती है, ऑप्टिकल डिस्क क्या होती है, है ना, ये सब चीज़ें आप पढ़ लेना। सिलेरा क्या होता है, कॉर्निया क्या होता है, प्यूपिल क्या होता है, लेंस क्या होता है, आइरिस क्या होता है, कॉन्जक्टिवा क्या होती है, ये सारी चीज़ें आप पढ़ लेना तो आपको जो है समझ में आ जाएंगी। और बायोलॉजी वालों को तो पता ही होगा इसके बारे में सब कुछ क्या होता है।
गुलाम शुबानी सर जब माई स्मार्टफोन में 500 मेगापिक्सल हो जाए से ज़्यादा वाला फ़ोन आ जाएगा तब क्या होगा? बेटा अगर हम ऐसी डिवाइस बना भी लेंगे तो इंसान की डिवाइस भगवान की डिवाइस के साथ मुकाबला नहीं कर पाएगी, आई फेल नहीं होगी बच्चे। हाँ टेलीस्कोप आएगा एग्जाम में, आज मैं Microscope पढ़ा रहा हूँ, नेक्स्ट क्लास में मैं आपको टेलीस्कोप पढ़ाऊंगा। अ सिंपल मैग्नीफायर और Microscope, अगर आपसे कोई पूछे what is simple microscope, practical में टीचर बहुत बच्चों को कंफ्यूज करते हैं। बेटा इधर आओ पप्पू, यस सर। बेटा पप्पू बताओ जरा सिंपल Microscope क्या होती है? तो बच्चा सोचेगा सिंपल Microscope मतलब जो Microscope रखी होती है हमारे स्कूल में, वो सिंपल Microscope नहीं है। एक्चुअल में आपके पास मैग्नीफाइंग ग्लास तो हो गई, तो जो मैग्नीफाइंग ग्लास होता है ना वही सिंपल Microscope होती है। नोट कर लीजिए इस बात को। ये देखो मैंने फोटो भी लगाया है। A simple microscope is nothing but a magnifying glass. Simple microscope क्या है? अ सिंपल, ये नोट कर लीजिए सारे बच्चे डायरी में, a simple microscope is nothing, is nothing but क्या? बट अ मैग्नीफाइंग ग्लास। किसी के पास है मैग्नीफाइंग ग्लास? असल में मैग्नीफाइंग ग्लास को ही हम सिंपल Microscope कहते हैं। बचपन में हम कागज जलाते थे, धूप की हेल्प से, कागज की लेंस की हेल्प से कागज को जलाते थे। तो जो आपके पास मैग्नीफाइंग ग्लास होता है उसी को हम बोलते हैं सिंपल Microscope. और एक बात और ध्यान रखिए, आपने घड़ी ठीक करने वाले देखे होंगे, घड़ी ठीक करने वाले अपनी आंख में एक लेंस लगा कर रखते हैं। जब वो घड़ी को रिपेयर करते हैं तो एक लेंस लगा होता है यहाँ पर, देखा होगा आपने। तो वो जो लेंस लगा होता है ना उसी को हम सिंपल Microscope भी कह सकते हैं। तो हर कॉन्वेक्स लेंस एक सिंपल Microscope होता है। आप किसी घड़ी वाले के पास गए होंगे, आपने कहा होगा अंकल मेरी घड़ी ठीक कर दो, तो अपनी आंख में एक लेंस लगा लेते हैं, वो चिपक जाता है यहाँ पर, वो एक्चुअल में एक सिंपल Microscope होती है। Clear? Riya, unknown person, Tejasvi, Karan Onkar, Juhi Singh, Vijay Meena. अब ये जो डायग्राम है इसको आप समझ लीजिए ध्यान से, अदरवाइज आपको एग्जाम में दिक्कत होगी। Very very important, very very important for term 2। बच्चों मुझे कई साल से बोर्ड की कॉपी चेक करने का एक्सपीरियंस है, तो मुझे पता है पेपर किस टाइप से आएंगे। खासकर Term 2 जब आपका सब्जेक्टिव होगा तो मैं आपको बता सकता हूं पेपर में किस तरह के सवाल आ सकते हैं। तो प्लीज आप फोकस करिए। ये देखो ये क्या है, ये कौन सा लेंस है बच्चों, ये लेंस कौन सा है? Option A convex, option B concave, option C Plano convex, plano convex, D none of these. ये लेंस को तो आप पहचान ही रहे होंगे, फिर भी मेरा आपसे फर्ज है पूछने का, क्योंकि बहुत से बच्चों को ये भी नहीं पता होगा कि लेंस कौन सा है। बेटा खुशाग्र पटेल, आप मैं थोड़ी देर रुक जाओ, मैं सारी बातें बताऊंगा कौन सा इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं है। तो इसका सही आंसर है, जैसे कि गुलाम शुबानी ने और करण ओनकार ने बता दिया है, रिया बाड़ीवाल ने बता दिया, ये एक बाईफोकल कॉन्वेक्स लेंस है या कॉन्वेक्स लेंस। बाईफोकल, क्योंकि बाईफोकल ऑप्शन नहीं है तो इसको हम बोलेंगे कॉन्वेक्स लेंस। अब इसमें इमेज कैसे बन रही है देखो, लेंस के सामने छोटी सी ऑब्जेक्ट रखी है, देखो स्मॉल ऑब्जेक्ट, यहां पर ध्यान से देखिए, स्मॉल ऑब्जेक्ट। आज अगर आपने लेक्चर ध्यान से पढ़ लिया तो फिर आपको इस लेक्चर में कोई दिक्कत नहीं आएगी। दिक्कत यह है कि जब अब हम पढ़ा रहे हैं, आप लोग कितनी लक्की जनरेशन हो कि टीचर आपको रिक्वेस्ट कर करके बोलते हैं पढ़ लो पढ़ लो, फ्री क्लास। सोचिए, Anurag Tyagi सर और बहुत अच्छे अच्छे एजुकेटर आपको फ्री क्लास पढ़ाते हैं और आपसे रिक्वेस्ट भी करते हैं, टेलीग्राम पे मैसेज करते हैं बेटा आ जाओ पढ़ लो। तो आप कितने लक्की बच्चे हो। हमारे टाइम पे ऐसा नहीं था। पहली बात तो ट्यूशन मिलते नहीं थे, और मिलते थे तो अच्छे नहीं मिलते थे, ऑनलाइन तो कुछ था ही नहीं, है ना, इंटरनेट का उतना प्रसार नहीं था उस टाइम। इंटरनेट था लेकिन उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा नहीं थी, फ़ोन नहीं थे, मेरे पास तो नोकिया का फ़ोन था कीपैड वाला। तो यार आप लोग बहुत लक्की हो, इसका फ़ायदा उठाइए। अब मुझे बहुत खुशी होती है कि आप लोग इतने लक्की हो, लेकिन दिक्कत की बात यह है कि आप इसका फ़ायदा नहीं उठा पा रहे हो उतना जितना आपको उठाना चाहिए। आप लोग इस टाइम भ्रमित हो, थोड़े से फोकस नहीं कर पा रहे हो। अपने अपने एक एजुकेटर को पकड़ो जिसको आपको अच्छा लगता हो, जिसको आपको लगता है एक्सपीरियंस है, इसे पढ़ाने का पता है। किसी और बात में मत फंसिए, किसी और बात में मत फंसिए कि वहाँ मुझे मज़ा आता है, वहाँ पर मेरी तारीफ होती है ना। जो टीचर आपको लग रहा हो भाई ये पढ़ाने में एक्सपीरियंस है, मेहनत करता है, उसके साथ लगकर अपनी कॉपी बना लो, नोट्स बनाओ, मेहनत करके पढ़ो। क्योंकि भाई मार्च के लास्ट में 15-20 मार्च को या अप्रैल के शुरू में आपके टर्म टू ऑफलाइन स्टार्ट हो जाएंगे। वैक्सीन लग चुकी है, कोरोना केस रिड्यूस होने शुरू हो गए हैं, आपकी प्रैक्टिकल हो जाएंगे, फिर डेट शीट आ जाएगी, फिर आपके एग्जाम होंगे। मैं कह रहा हूँ, मेरी बात सुन लीजिए, मैं आपको सारी बात खुल के नहीं बता सकता। आप बहुत लक्की जनरेशन हो बच्चों। तो ये एक ऑब्जेक्ट है, देखो, अगर आपसे टीचर कहता है पढ़ लो तो ये मत सोचो यार टीचर कह रहा है हम नहीं पढ़ेंगे, है ना, ये हमारी ह्यूमन नेचर होती है। टीचर ने कहा बेटे पढ़ लो, हम्म, मैं नहीं पढ़ूंगा सर, मैं नहीं आऊंगा तुम्हारी क्लास में, मैं तो वहां जा रहा हूं। बेटा पढ़ लो, हम्म सर मुझे ये करना है, डेटा खत्म हो गया। लेकिन जब एग्जाम होंगे तब क्या होगा, तब कौन आपके काम आएगा? तब आपकी पढ़ाई काम आएगी। टीचर एजुकेटर वहां पर आपकी हेल्प नहीं कर पाएगा। अभी जो पढ़ा हुआ वो आपके काम आएगा। और टाइम ज़्यादा नहीं है, सिलेबस बहुत ज़्यादा है। जनवरी 17 जनवरी है आज, जनवरी के 10 दिन बचे हैं बस। फरवरी ठंड बहुत पड़ रही है अभी तो, फरवरी बस, फरवरी में प्रैक्टिकल होंगे आपके स्कूल में, बता रहा हूँ आपको, लिख लो अभी। 15 फरवरी से आपके प्रैक्टिकल शुरू हो जाएंगे बच्चों।
स्कूल बुलाना शुरू कर देंगे, फाइल वाइल बनानी पड़ेगी। और 15 मार्च के बाद कभी भी एग्जाम की डेट आ सकती है। 15 मार्च के 15 अप्रैल के बीच में कभी भी आपकी एग्जाम डेट आ जाएगी और आपको फिर पता चलेगा हाँ सर आप सही कह रहे हो। तो ये ऑब्जेक्ट रखी है, यहां से लाइट रे गई, देखो ये लाइट रे गई, ध्यान से देखो, ये लाइट रे गई, ये और ये मुड़ी इस तरह। एक लाइट रे जो यहां से जाएगी इसको बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर। कितने बच्चों को पता है कि लाइट रे जो ऑप्टिकल सेंटर से जाती है उसमें कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता, वो सीधी चली जाती है। तो यहां हमारी आई है, ऑब्जर्वर खड़ा है, तो हमारी आंखों को या हमारे ब्रेन को हर चीज सीध में दिखती है। तो इसको जब पीछे हटाएंगे हम, तो पीछे हटाने से जहां पर भी मिलेंगी वहीं पर आपको एक इनलार्ज्ड इमेज बनेगा। कैसा इमेज है? इनलार्ज्ड। कैसा इमेज है? इनलार्ज्ड इमेज। ये देखो लेंस ने अपनी औकात से ज्यादा इनलार्ज कर दिया इसको, तो ये इनलार्ज इमेज है। और ये क्या है? ऑब्जेक्ट थी, ये ऑब्जेक्ट थी। और यहां पर देखो, इसको अगर हम एक इस ट्रायंगल को देखो आप ध्यान से, इस ट्रायंगल को, तो ये है एच, जितनी हाइट का इमेज बना है ऑब्जेक्ट का, सॉरी ऑब्जेक्ट की हाइट है एच। तो हमारी आंख किसी ऑब्जेक्ट को देखकर जितना एंगल बनाती है, देखो हर चीज के ऊपर हमारी आंख एंगल बनाती है, उसको बोलते हैं एंगल ऑफ विजन। क्या बोलते हैं इसको? एंगल ऑफ विजन। क्या बोलते हैं? Angle of vision. मैं एक बात कह सकता हूं बच्चों, जो बच्चा मेरी क्लास में रेगुलर आ जाएगा, जो बच्चा मेरी रेगुलर क्लास ले लेगा यूट्यूब की और स्पेशल और प्लस, अगर आप प्लस पे हो तो बहुत अच्छा है, नहीं तो स्पेशल क्लास, तो उसके नंबर Physics में 30 से ऊपर आएंगे, लेकिन रेगुलर आने वालों के आएंगे। एंगल ऑफ विजन कहेंगे इसको, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं what is angle of vision. तो याद रखिए कोई ऑब्जेक्ट हमारी आंख पर जितना एंगल बनाती है वो होता है उसका एंगल ऑफ विजन। तो एक बात बताइए, मैं यहां पर खड़ा हूं और ये क्या है, ये क्या है, जल्दी बताओ। This is the logo of Unacademy. तो आपको मेरी आंख, आपकी आंख पर मैं ज्यादा बड़ा एंगल ऑफ विजन बनाऊंगा, ये लोगो बनाएगा? बताओ, ये लोगो ज्यादा बड़ा एंगल ऑफ विजन बनाएगा या मेरी आंख, सॉरी मेरी बॉडी आपकी आंख पर? तो मेरी बॉडी ज्यादा बनाएगी, ये लोगो छोटा बनाएगा, क्योंकि जितनी छोटी ऑब्जेक्ट होती है उसका एंगल ऑफ विजन उतना ही छोटा बनता है। Smaller is the object, smaller will be the angle of vision. Clear, समझ में आ रहा है? जितनी छोटी ऑब्जेक्ट होती है उसका एंगल ऑफ विजन उतना ही छोटा बनता है। तो इस बात को मैं यहां पर लिख देता हूं, आप नोट कर लेना। जितना छोटा एंगल ऑफ विजन होगा एओवी, उतनी ही छोटी ऑब्जेक्ट दिखेगी।
उतनी ही छोटी ऑब्जेक्ट दिखेगी। जितना छोटा एंगल ऑफ विजन बना, बनेगी उतना ही छोटी दिखेगी ऑब्जेक्ट। तो जो चीज़ आपको छोटी दिख रही है इसका मतलब वो चीज़ हमारी आंख पर छोटा एंगल बना रही है, और जो चीज़ आपको बड़ी दिख रही है इसका मतलब वो चीज़ हमारी आंख पर बड़ा एंगल बना रही है। आई थिंक क्लियर हो गया। जो चीज़ बड़ी दिखती है वो बड़ा एंगल बनाती है, जो चीज़ छोटी दिखती है वो छोटा एंगल बनाती है। बोलो क्लियर है? कोई डाउट है किसी बच्चे को? लेकिन बच्चों अगर कोई ऑब्जेक्ट, ये देखो ध्यान से, अगर कोई ऑब्जेक्ट फोकस पे रखी हो, यहां पर मैं लिख रहा हूं, अगर ऑब्जेक्ट फोकस पर रखी हो, फोकस पर रखी हो, अगर ऑब्जेक्ट फोकस पर रखी हो तो इसका इमेज कहां बनेगा? इंफिनिटी पर। देखो ये लाइट, ये ऑब्जेक्ट रखी है, ये फोकस पे रखी है, ये लाइट रे गई यहां से मुड़ जाएगी, ये लाइट रे centre of curvature, centre of optical centre जाएगी, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और ऑब्जेक्ट को कहां दिखेगा? बिल्कुल सीधा, फोकस पे रखने पर होगा ऐसा। अब देखने में तो ये इमेज भी ऐसे ही बन रहा है, लेकिन अगर ऑब्जेक्ट फोकस पे नहीं है तो इमेज बनेगा फाइनाइट डिस्टेंस पर। अगर ऑब्जेक्ट फोकस पर रखी है तो इमेज कहां बनेगा? इन्फिनिटी पर बनेगा। ये नोट कर लीजिए सारे बच्चे, प्लीज नोट कर लीजिए। देखो अगर ऑब्जेक्ट फोकस पर रखी हो तो इमेज कहां बनता है? इन्फिनिटी पर बनता है। मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, उनको ध्यान से पढ़िए। The magnifying lens is located such that the image is at the near point. मतलब अगर आप किसी मैग्नीफाइंग ग्लास से साफ-साफ देखना चाहते हो तो आपको ऑब्जेक्ट को इस तरह रखना पड़ेगा ताकि इमेज नियर पॉइंट पे बन जाए। नियर पॉइंट का मतलब होता है 25 सेंटीमीटर। अगर आपसे जब प्रैक्टिकल होगा इस बार, चूंकि ऑफलाइन होने वाला है सब कुछ, तो प्रैक्टिकल में आपको जाना पड़ेगा स्कूल में, और इस बार जो प्रैक्टिकल होगा उसमें एग्जामिनर बाहर से आएगा, ये बात भी आपको पता होगी। तो एग्जामिनर जब बैठे होते हैं तो वो बुलाते हैं बच्चों को वन बाय वन। आपको अपनी रजिस्टर फाइल वगैरह लेके जाना पड़ता है, कॉपी जो मिलती है, आपको अपना आईडी कार्ड लेके जाना पड़ेगा। तो टीचर पूछेगा इधर आओ बेटा, यस सर, गुलाम सुबानी का नंबर है, क्या नाम है आपका, नाम क्या है? Good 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 morning sir, sir Ghulam Subhani, sir Ghulam Subhani. ओ गुलाम सुबानी, हम्म, नाम तो बड़ा अच्छा है, क्या नाम बताया? गुलाम सुबानी? यस सर। तो क्या तुम्हें फिजिक्स याद है जुबानी? यस सर, सर सर थोड़ा सा पढ़ाया सर, सर आप पूछ लीजिए सर। ओके ये बताओ what is near point, what is near point?
सर नियर पॉइंट मतलब सर जो नियर हो नियर पॉइंट, जो दूर हो दूर पॉइंट। सर मेरी मम्मी मेरे पास ही रहती, पापा पास रहते हो, नियर पॉइंट पे रहते हैं। जो दूर है सर, मामा जी दूर रहते हैं, खालू दूर रहते हैं सर, वो फार पॉइंट है सर। <laughs> अच्छा अच्छा बताओ एंगल ऑफ विजन क्या होता है? ओ भाई जब सर ने एंगल ऑफ विजन पढ़ाया था ना, मन मन में सोच रहा गुलाम सुबहानी, तो तब मैं ध्यान से पढ़ रहा था, मैं बात नहीं कर रहा था रिया के साथ। याद आ गया, याद आ गया, या अल्लाह, या अल्लाह, अल्लाह, या अल्लाह रसूलुल्लाह, याद आ जाए, याद आ जाए। ओ याद आ गया sir, sir, sir angle of vision, sir ये मार्कर देख रहे हो सर? हाँ देख रहा हूँ सर। ये मार्कर जितना एंगल हमारी आंख पर बनाएगा ना sir, sir that is known as angle of vision. Examiner वाह माशाअल्लाह वाह, फुल नंबर दे दो इसको, फुल नंबर दे दो। अब जो गुलाम सुबहानी के स्कूल का टीचर, अरे सर फुल नंबर क्यों दे रहे हो, बहुत नालायक बच्चे। अरे नहीं सर फुल नंबर दो इसको, मैं फुल नंबर दूंगा इसको, तीस बटे तीस मैं फुल दूंगा। ओके सर दे दो सर, अब मैं क्या कर सकता हूं सर। <laughs> तो गुलाम सुबहानी को यहां पर फुल नंबर मिल गए एक डेफिनेशन की वजह से। क्लियर? रिया ये तो एक मजाक है बेटा, इसको मजाक की तरह लेना है। ओ करण ओनकार ने बताया 24 जनवरी को सर को 5 महीने हो जाएंगे unacademy पर। थैंक यू करण ओनकार इतना ध्यान रखने के लिए। तो भाई गुलाम सुबहानी के 30 नंबर पूरे आ गए। और ये मैंने इसलिए बताया कि जब आप Anurag Tyagi फैन क्लब नमस्कार बेटा, जब आप ध्यान से पढ़ते हो उसका फायदा मिलता है आपको, इसलिए मैं कहता हूं ध्यान से पढ़ा करो। किससे पढ़ा करो? ध्यान से। तानू भी आई है क्या? तानू कौन है? हेलो रिया, इट्स तानिया। क्या एग्जाम्पल है सर? बेटा ये एग्जाम्पल नहीं है, प्रैक्टिकल लाइफ की बात बता रहा हूँ मैं। मैं भले ही आपको ये थोड़ा मजाक में बता रहा हूँ, लेकिन ये ऐसा होता है क्योंकि मुझे कई साल हो गए प्रैक्टिकल लेते लेते बोर्ड के। क्या आपको पता है मैं बोर्ड का एग्जामिनर हूँ? Do you know this? Letter दिखाऊं अपना cbse का, तभी मानोगे। तो ये पॉइंट हो गया। बी पॉइंट देखो, the angle subtended by the object is the same as that the near point. ओ हो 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 हो, the angle subtended by the object is the same as the near point. दूसरी बात <clears throat> सिंपल Microscope में होता है, the object near the focal point of the lens, the image is far off but closer than infinity. ये तीनों पॉइंट आप ध्यान से याद रखिए। बस ये याद रखना कि अगर ऑब्जेक्ट फोकस पे रखी है तो इमेज कहां बनेगी, जल्दी बताओ। मैं पूछूंगा आपसे, मैं पूछूंगा, मैं फिर पूछूंगा भाइयों बहनों, अगर इमेज ऑब्जेक्ट इमेज रखी है फोकस पर तो इमेज कहां बनता है? अच्छा याशु, तानू, तेजस्वी एक ही नाम है, ओके मुझे नहीं पता था। तनु, सॉरी तनु है उसका नाम, तानू नहीं है। याशु, तन्नू, तेजस्वी एक ही नाम है। इन्फिनिटी पर बनेगा। Very good very good very good, बहुत सुंदर बच्चों, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
तो याद रखेंगे सब, एग्जाम में भूल जाएंगे। अब अपनी बुक खोल लो, पेज नंबर, सारे बच्चे, ये है physics की एनसीईआरटी पार्ट नंबर 2, और इसका पेज खोल लो जरा, फिर मत कहना भैया बताया नहीं आपने, हमारे तो नंबर कट गए यहां पर, हैं, बताया नहीं भैया आपने। ये है पेज नंबर 339 एनसीईआरटी, मेरे पास जो है एनसीईआरटी पेज नंबर 339 पर जो भी है वो सब पढ़ा दिया मैंने आपको। ये तीनों डायग्राम यहां पर डाल दिए, पूरा एक्सप्लेन कर दिया, मेरे ख्याल से अब आपको समझ में आ जाएगा। अब एंगुलर मैग्निफिकेशन क्या होता है और मैग्निफिकेशन क्या होता है, देखो एंगुलर मैग्निफिकेशन कौन बताएगा इसका answer? Angular magnification of a simple microscope, simple microscope, simple microscope का एंगुलर मैग्निफिकेशन कितना होता है? ए फॉर्मूला, फॉर्मूला बताना है बस, और कुछ नहीं बताना है। Tan theta naught is equal to D, sorry, H upon D, B sin theta naught is equal to H upon D, C cos theta naught is equal to D upon H, और D none of these। ये सवाल वेरी इंपॉर्टेंट, एक नंबर का आ सकता है। इस बार जो आपने सैंपल पेपर ध्यान से देखा हो तो आपको पता होगा, भले ही पेपर सब्जेक्टिव आ रहा है लेकिन सारे सवाल वन वन मार्क के आ रहे हैं। तो one mark question, one mark question, एक नंबर का सवाल आएगा ये, वन मार्क क्वेश्चन, एक नंबर का सवाल आएगा, आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। तो स्टेटस लाइफ ने ए आंसर दिया है, गुलाम शोबानी ने ए दिया है, कोमल का आंसर ए है, तानिया का आंसर भी ए है, सारे बच्चे अपने अपने आंसर दे दो, रिया का भी ए, ऑलवेज स्टडी ए, करण ओंकार का ए, सारे बच्चे अपने अपने आंसर दो प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे नन्हे मुन्ने छोटे मुन्ने बच्चे, सारे बच्चे आंसर दो। एंगुलर मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है बच्चों tan theta is equal to H upon D. और जिन बच्चों को मैथ्स आता है थोड़ा बहुत उनको पता होगा, if theta is very small, if theta is very small, उस केस में tan थीटा किसके बराबर होता है? थीटा के बराबर होता है। It implies tan theta naught किसके बराबर होगा? थीटा नॉट के। तो एंगुलर मैग्निफिकेशन का फाइनल फॉर्मूला, सब बच्चे ध्यान दें, एंगुलर मैग्निफिकेशन का फाइनल फॉर्मूला क्या होगा? Theta naught is equal to H H upon D. H क्या है बच्चों? Height of image, sorry height of image.
और डी क्या है? Distance of minimum distance of clear vision, minimum distance of clear vision, 25 centimetre भी कहते हैं इसको। अब ये देखिए दो फॉर्मूले हैं, दोनों मैंने एक्सप्लेन कर दिए। एक होता है linear magnification, very very important. Magnifications note कर लो सारे बच्चे, मैग्निफिकेशंस काम आएँगे आपके। मैग्निफिकेशंस बाय सिंपल Microscope. इस क्लास के बाद 4:45 पीएम पर वेट करूँगा आपका प्लस क्लास में, रोशनी बैच। तो अगर कोई आपसे पूछे कि सिंपल Microscope के मैग्निफिकेशन कितने होते हैं, तो प्लीज आप बता देना दो होते हैं। एक तो होता है लीनियर मैग्निफिकेशन और एक होता है बच्चों कम, एंगुलर मैग्निफिकेशन। एक linear magnification number 1, number 2 angular magnification. Linear magnification का फॉर्मूला m बराबर 1 plus D upon F, where F is the focal length, focal length of the convex lens. ये कॉन्वेक्स लेंस दिखा रखा है हमने यहाँ पर, और इस तरह मिलते हैं मार्केट में। इनका हैंडल होता है बड़ा सुंदर सा, प्लास्टिक के भी आते हैं, प्लास्टिक के सस्ते आते हैं, लकड़ी वाले महँगे आएँगे, स्टील के भी महँगे आते हैं। और ये इसका जो लेंस है, इसकी जो फोकल लेंथ है वो एफ, और डी तो आपको पता ही होगा, distance, minimum distance of clear vision, minimum distance of clear vision को हम क्या बोलते हैं, डी बोलते हैं। आई होप सबको क्लियर हो गया होगा, अब तो कोई डाउट नहीं है। स्टूडेंट हेल्पिंग रात को 9 बजे बेटा। सर फोकल लेंथ को प्यार से फोकू बोल सकते हैं क्या? बोल सकते हैं, अच्छा नाम दिया आपने। Karan Onkar sir I am getting lot of message for term 2। Okay Karan, Komal clear हो गया सबको? जिनको क्लियर हो गया बता दो। Sanskar Sharma, devil girl from which stream you are, Riya Badiwal, जिन बच्चों को क्लियर हो गया वो मुझे बता दीजिए। और सभी बच्चे अपनी अटेंडेंस लगा लो, जिन्होंने लाइक नहीं किया वो लाइक कर लो, अटेंडेंस लग जाएगी आपकी। अब हम पढ़ेंगे कंपाउंड Microscope, नेक्स्ट topic. तनु आपको समझ में आ गया बेटा? रिया, सबरीन, ये एक सवाल है, कौन बच्चा इसका आंसर दे सकता है? Only for smart students.
To increase the angular magnification of a simple microscope, one should increase आहा the focal length of the lens, the power of the lens, the aperture of the lens, या फिर द ऑब्जेक्ट साइज। तो A, B, C, D. Who will answer? Smart बच्चे आंसर दे सकते हैं, इसका एक ही आंसर ठीक है बस। Monu Chaudhary, mister Aditya, hello. Sanskar Sharma, stylish Rajput, Karan Onkar, founder of ATC army, mister Aditya, Tejasvi, Sanskar Sharma, Thakur, Mushki, Tania, Tejasvi, always. Hello मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, हेलो मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, जरा आंचल तो दो। अगर आपसे एग्जामिनर पूछेगा प्रैक्टिकल में तो का आंचल दोगे भैया? Tejasvi, Satya Kesharwani, always study, A W S, Komal, Satya Kesarwani, Payal Verma, सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि 4:45 पीएम पर मेरी क्लास होगी प्लस पर, आप सब बच्चे आ जाएं। ऑप्टिक्स पढ़ा रहा हूं वहां पर भी मैं, और वहां पर बहुत डिटेल पढ़ाया जा रहा है आपको, तो सारे बच्चे आ जाना, मैं वेट करूंगा आप सबका जो प्लस वाले बच्चे हैं। और अगर आपने प्लस नहीं लिया अब तक तो प्लस ले लीजिए, बहुत सस्ता हो रहा है इस टाइम, और आपको डिस्काउंट मिल रहा है और मेरी तरफ से गिफ्ट भी मिल रहा है। हाँ बेटा, मेरा एंजल, मेरा टाइम होता है मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे, जिसमें से मैं वेडनेसडे को रहता हूँ प्लस पर। आज वेडनेसडे थोड़ा ही है, वेडनेसडे को स्पेशल पर रहता हूँ, सॉरी। आज मेरी प्लस क्लास है 4:45 पीएम। तो इसका सही आंसर आएगा the power of the lens, B is the correct answer. किस किस का ठीक हुआ जरा एक बार कमेंट कर दो, किस किस का ठीक हुआ है। इलायची, किस किस बच्चे का ठीक हो गया? डेविल गिरी, पैसे नहीं है बेटा, अगर पढ़ाई के लिए थोड़ा सा खर्च कर लोगे तो बाद में काम आएगा, ठीक है। इतनी कम फीस में भी अगर आप पढ़ सकते हो तो बहुत फायदा होगा आपको। पढ़ाई के लिए पैसे नहीं होते, इन्वेस्टमेंट होता है। आप जो खर्च करते हो पढ़ाई के ऊपर वो एक तरह का इन्वेस्टमेंट है आपको, ये आप ध्यान रखिए। पढ़ाई पर खर्चा क्या होता है? इन्वेस्टमेंट होता है। लोग तो कर्ज ले लेके पढ़ाते हैं अपने बच्चों को, सरकार स्कॉलरशिप देती है। तो इसका आंसर होगा बी, सबका गलत हो गया मेरे ख्याल से। लिमिटेशन ऑफ सिंपल microscope, ये सवाल का आंसर आपको किसी को नहीं पता होगा, ये मेरा ऐसा मानना है। सच बताना, क्या आपको ये आंसर पता था?
कि सिंपल Microscope की क्या लिमिटेशन होती है? A simple microscope has a limited maximum magnification less than nine. सोचो, कोई भी सिंपल Microscope किसी चीज को नाइन एक्स कर सकती है, बस नाइन एक्स। कोई भी सिंपल Microscope मैक्सिमम मैग्निफिकेशन नाइन एक्स का कर सकती है। इससे बड़े मैग्निफिकेशन के लिए हमें कंपाउंड Microscope की जरूरत पड़ती है। सो भाई अगर तुम्हें सिंपल Microscope यूज करनी है तो ध्यान रखना है कि इससे केवल आपको केवल नौ गुना मैग्निफिकेशन मिलेगा, इससे ज्यादा नहीं मिलेगा। अब एग्जाम में ये नहीं पूछेंगे आपसे, ये पूछेंगे what is the maximum magnification can be done by a simple microscope, तो आप लिखोगे नाइन एक्स, ऐसे लिखोगे आप नाइन एक्स। कोई भी सिंपल Microscope कितना करेगी, नाइन एक्स का मैग्निफिकेशन करेगी बस। याद रखोगे। हेलो मिस्टर आदित्य, बिल्कुल याद हो बेटा। अननोन पर्सन, रिया बाड़ीवाल, मैं थोड़ी देर बाद पूछूँगा। एक बच्ची कह रही है पल्लवी की अब तो सब्जेक्टिव पेपर हो रहा है, आप ऑब्जेक्टिव क्यों करवा रहे हो? <laughs> आपने इसका मतलब सैंपल पेपर नहीं देखा मेरे बच्चे। पल्लवी ने सैंपल पेपर को देखा ही नहीं, पल्लवी ने सैंपल पेपर को ध्यान से पढ़ा ही नहीं। मैं Unacademy पर अपने इलेवेंथ के सेशन को बंद करके आया था, एकदम लाइव आया था मैं, मैंने पूरा पेपर एक्सप्लेन भी किया था, सोल्व भी करवाया था। तो वो सेशन आप देख लेना पल्लवी। इस बार पेपर सब्जेक्टिव तो आएगा, लेकिन सारे सवाल एक एक नंबर के ही आ रहे हैं। जैसे कोई सवाल तीन नंबर का है तो उसके तीन पार्ट हैं, और तीन पार्ट, हर पार्ट कितने नंबर का है, एक नंबर का है। तो ये यहाँ पर आपको समझना पड़ेगा कि भले ही पेपर सब्जेक्टिव हो, लेकिन क्वेश्चन आएँगे वन वन मार्क के। ओके पल्लवी बेटा, तो सैंपल पेपर को ध्यान से जरूर पढ़िए। अब चलते हैं नेक्स्ट। ये क्या है, व्हाट इज दिस? कौन बच्चा बताएगा ये क्या चीज है, ये क्या फोटो है किस चीज का, और कितने बच्चों ने देखा है? क्या आपके स्कूल में है ये चीज? क्या आपने अपने स्कूल में देखी है? इस नहीं, टेलीस्कोप नहीं है श्रुति, ध्यान से देखो बेटा क्या चीज है। अननोन पर्सन पल्लवी कुमारी, पल्लवी बेटा सैंपल पेपर पढ़ो, जो चैप्टर आपका हो गया उतना ही करते रहो, उसमें से सैंपल पेपर पढ़ने का बहुत फायदा होगा। अब आप सोचो अगर आप सैंपल पेपर पढ़ लेती तो आपको पता होता कि पेपर का पैटर्न क्या है, है ना, युद्ध किस तरह होगा ये तो पता होना चाहिए ना बच्चे। तो ये है कंपाउंड Microscope, और अब मैं आपको कंपाउंड Microscope पढ़ाने वाला हूं। चलिए शुरू करते हैं। कंपाउंड Microscope क्या होती है?
रेडी? किस किस बच्चे ने यूज करी है कंपाउंड Microscope? तेजस्वी कह रही मैंने करी है, स्कूल में देखी है आपने, कोमल ने देखी है, तानिया ने, संजीत राज। टर्म वन का रिजल्ट बेटा अभी कुछ पता नहीं है। आपके स्कूल में क्या है ये या नहीं है? देखो ये ध्यान से पढ़ लीजिए। The lens nearest the object called the objective. Compound microscope में ध्यान रखना आपको, सबसे पहली बात तो आपको ध्यान रखनी है कि कंपाउंड Microscope होती क्या है। इसको मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूं। To get magnification more than 9x, we use compound microscope. अब मैं आपको जो बताऊंगा उसको आप ध्यान से देखना। कंपाउंड Microscope में मेन पार्ट क्या होते हैं, सब बच्चे देखो, अभी याद हो जाएगा आपको, एक मिनट में याद हो जाएगा। कंपाउंड Microscope के मेन पार्ट होता है एक ट्यूब। ये ट्यूब कैसे होती है, आगे से, मतलब ये एक जैसी नहीं होती। कंपाउंड Microscope में आगे से पतली होगी, पीछे चौड़ी होगी। जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो, ये देखो, ये देख रहे हो आप। एक लेंस जो होगा जो ऑब्जेक्ट की तरफ होगा उसको ऑब्जेक्टिव कहते हैं, और जो लेंस आपकी आंख की तरफ होगा वो होगा आई पीस। दोबारा सुन लीजिए, आपकी आंख की तरफ वाले लेंस को आई पीस बोलते हैं और आपके ऑब्जेक्ट की तरफ वाले लेंस को ऑब्जेक्ट पीस बोलते हैं। अब इसमें क्या करते हैं हम, देखो ये ध्यान से देखिए, ये है, यहां पर एक लेंस लगा हुआ है, ये लेंस, पहला लेंस, इसको बोलते हैं ऑब्जेक्टिव, इसको छोटा रखते हैं बच्चों। और यहां पर एक बड़ा लेंस होगा, इसको बोलेंगे आई पीस। ये मैं आपको अपनी तरफ से डायग्राम बनाकर समझा रहा हूं ताकि आप समझो कि मामला क्या होता है। और अगर आप किसी भी कंपाउंड Microscope को उल्टा यूज करोगे, मतलब आप अपनी आंख को उधर ले जाओगे तो फिर ये बन जाएगी टेलीस्कोप। अगर आप अपनी आंख उधर ले गए तो टेलीस्कोप, इधर रखी तो Microscope. और ये होता है प्रिंसिपल एक्सिस। क्या होता है? Principal axis. इसको ऑब्जेक्टिव या ऑब्जेक्टिव लेंस कहते हैं और इसकी फोकल लेंथ होती है F O, O for objective. F O का मतलब ओ फॉर ऑब्जेक्टिव।
और बच्चों इसको आई पीस कहते हैं, इसको क्या कहते हैं? आई पीस। और इसकी फोकल लेंथ को बोलते हैं एफ ई। तो ये एफ ई हो गया और ये एफ ओ हो गया। जहाँ तक जब आपको इमेज साफ दिख रहा हो तो इसके और इसके बीच की जो लेंथ होती है उसको बोलते हैं length of microscope, capital L. क्या बोलते हैं इसको? Length of microscope. अब यहाँ पर ये डायग्राम जो मैंने बनाया आपको, इस डायग्राम को आप ध्यान से पढ़िए सारे बच्चे, और मैं इसका रे डायग्राम बनाकर दिखाता हूं आपको। अब देखिए <clears throat> तो ऑब्जेक्टिव और आई पीस का पता चल गया, ऑब्जेक्टिव क्या होता है, आई पीस क्या होता है पता चल गया सबको। ओके आदित्य, क्लियर समझ में आ रहा है? ये देखिए ray diagram, ray diagram of image formation. जो लड़ने वाले उन्हें हटा दो वहाँ से, या भी सबको हटा दो। आप देख सकते हैं आई पीस बड़ा लेंस है और ऑब्जेक्ट पीस छोटा है। तो मेरी एक रिक्वेस्ट है, मेरा सजेशन एक, मेरा सजेशन, मेरा सजेशन क्या है, इसको जो मान लेगा उसको बहुत फायदा होगा। स्केल एंड पेंसिल लेकर, स्केल एंड पेंसिल लेकर, स्केल एंड पेंसिल, स्केल को मेन कह रहा हूँ मैं, इस डायग्राम को, इस डायग्राम को बनाने की कम से कम 10 बार प्रैक्टिस करना। क्लियर समझ में आया? स्केल और पेंसिल लेकर इस डायग्राम को बनाने की कम से कम 10 प्रैक्टिस करना, 10 बार। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं ये आपको थोड़ी देर बाद पता चलेगा। कितने बच्चे करेंगे, जो मेरी बात मान लेगा उसको फायदा होगा, नहीं तो बहुत दिक्कत आएगी। अब देखो, एक ध्यान और रखना, final image, final image objective lens के बाद बनाना।
ऑब्जेक्टिव लेंस के बाद बनाना। कुछ बुक्स में डायग्राम गलत दे रखा है, कुछ बुक्स में, कुछ प्राइवेट बुक्स में, नोट्स में भी, कुछ टीचरों के नोट्स देखे मैंने यूट्यूब पर, कुछ प्राइवेट बुक्स या नोट्स में ये डायग्राम गलत दे रखा है। आप जो डायग्राम मैंने दिखाया उसको बनाना बस, नहीं तो बोर्ड में आपके नंबर कटने से कोई रोक नहीं सकता। ये डायग्राम गलत दे रखा है और ये बड़ी मिस्टेक है। कुछ बुक्स में क्या है कि ये जो इमेज बना रखा है ना, यहाँ बना रखा है बच्चों, तो भूल कर भी आप ये इमेज यहाँ मत बना देना इधर। कुछ बुक्स ने क्या कर रखा है, इस रेज को यहाँ मिला रखा है बस में, ये गलत है। आपको ये डायग्राम ऐसे बनाना कि ये इमेज यहाँ पर बने पीछे आकर, जैसे मैंने बना रखी है देखो ऐसे, मतलब ये इमेज कैसा बनेगा, ये वाला इमेज कैसा बनेगा बच्चों पता है आपको? ये इमेज जो होगा ये वर्चुअल होगा, रियल इमेज नहीं बनेगा, वर्चुअल एंड इन्वर्टेड। और कुछ बुक्स में क्या कर रखा है, इमेज को यहां बना रखा है, ये गलती आप मत कर देना। कुछ नोट्स मैंने देखे हैं, जो नोट्स यूट्यूब पर बच्चों को मिल रहे हैं उनमें भी गलत दे रखा है। अब बताओ कोई दिक्कत है किसी बच्चे को, कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए, ऐसी गलती तो नहीं कर दोगे ना? अब मैं आपको बताऊंगा डायग्राम कैसे बनेगा। देखो सबसे पहले आप देखिए ऑब्जेक्ट यहां रखी हुई है, ऑब्जेक्ट की जो हाइट है उसको एच कहते हैं। ऑब्जेक्टिव से ऑब्जेक्ट की लेंथ डिस्टेंस को क्या बोलते हैं, यू। ऑब्जेक्ट की फोकल लेंथ कहाँ है, ऑब्जेक्टिव लेंस की एफ नॉट, यहां तक, जहां तक फोकल लेंथ है वहीं तक ये मोड़ देगा उसको। देखो ध्यान से देखिए, जहां तक इस लेंस की फोकल लेंथ होगी बच्चों प्लीज ध्यान दो, इस लेंस की फोकल लेंथ जहां तक होगी ये यहां तक है, इस ले को जाएगा यहीं से मोड़ेगा, ऐसे मोड़ दी। अब जो लाइट, लाइट रे सीधी जाती है ऑप्टिकल सेंटर से, वो सीधी चली जाती है। जहां पर ये टकराएंगे इनको टकराने देना, और जहां ये लेंस पर मुड़ेंगी वहां से इनको इस तरह मोड़ना कि पीछे हटकर ये इसके पीछे इमेज बना दे बस, ये आपको ध्यान देना है। और ये कहां टकराएंगी, जहां पर इसका लेंस का इमेज होगा, इसको बोलते हैं आई पीस। देखो इसका आई पीस का इमेज फोकल लेंथ यहां तक है, ये देखो यहीं पर टकराएंगे आपस में। कुछ बच्चों को ये नहीं पता होता कि टकराएंगी कहां पर, तो इसका जहां पर फोकल लेंथ आप लोगे वहीं पर टकराना है इसको। और इस फोकल लेंथ को एफ ई को आपको करीब करीब डबल लेना है एफ नोट से। डायग्राम बनाते हुए ध्यान रखना, एफ ई एफ नोट की वैल्यू, एफ ई, एफ ई की वैल्यू एफ नोट से क्या होनी चाहिए, डबल। ये कोई टीचर आपको नहीं बताने वाला है कि आपको एफ नोट की वैल्यू को एफ ई से डबल लेना है। अंदाजे से मैं देखता हूं, देखो अभी जो मेरा इमेज है यहां पर आ रहा है, हाँ डबल है, डबल से थोड़ा ज्यादा ले लेना या ज्यादा। फिजिक्स सीरियस बच्चों के लिए है भाई, फिजिक्स रटने वाले बच्चों के लिए नहीं है एक्चुअल में। जो रटेगा फिजिक्स में मार खा जाएगा।
क्लियर समझ में आ रहा है सबको? एनी डाउट टू एनीबॉडी? बोलो बच्चों। अरमान सैफी बेटा ये तो cbse के हाथ में है। रटने वाली मैं हूं तेजस्वी, आप रटने वाली नहीं हो बेटा, आप समझती हो काफी ज्यादा, मैंने देखा आपको स्पेशल क्लास में भी। Komal, Tejasvi, Sarita, Arya, clear? Stylish Rajput, Armaan कौन है? Who is अरमान सैफी? अच्छा, वो रिजल्ट के लिए परेशान हो रहा है। अब देखो भाई नेक्स्ट, मैं आपको इसकी ट्रिक बताता हूं। How to make diagram of compound microscope. ध्यान दो, कंपाउंड Microscope, Microscope का डायग्राम 20 सेकंड में बनाने की निंजा टेक्निक। कंपाउंड Microscope का डायग्राम 20 सेकंड में बनाने की निंजा टेक्निक। अब देखो, सबसे पहले आपको एक डंडा खींचना है सीधा यहां पर, फिर आपको एक लेंस बनाना है बच्चों थोड़ा पीछे। इस लेंस को आप अंदाजे से बना लो, एक बिलान से थोड़ा बड़ा। इसका डबल लेंस आपको यहां बनाना है, डबल से थोड़ा बड़ा बना लो। तो आपको पता ही होगा इस लेंस का जो नाम होता है वो होता है ऑब्जेक्टिव, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट की तरफ होता है। इस लेंस का नाम क्या होता है? ऑब्जेक्टिव। इस लेंस का क्या नाम है? आई पीस। इस लेंस का नाम क्या है? आई पीस। अब देखो क्या होगा, यहां पर एक ऑब्जेक्ट रखी हुई है, इस ऑब्जेक्ट का इमेज बनाना है। मैं आपको निंजा टेक्निक बता रहा हूं, बहुत फायदा होगा आपको इससे। <clears throat> मैं तो बेटा 5 सेकंड बना सकता हूं, मैं आपको बता रहा हूं आप 20 सेकंड बना सकते हो। मैं टेक्निक सिखा रहा हूं आपको, अगर आप ध्यान से देख रहे हो। यहां से एक लाइट ले ले जाओ और उसको इसकी जो फोकल लेंथ है वहां से मोड़ दो। मान लो इसकी फोकल लेंथ यहां पर है, तो पहले ही आप बता दो कि इसकी फोकल लेंथ यहां पर है।
तो ये एफ ओ, ओ का मतलब ऑब्जेक्टिव, तो यहां से मोड़ दो इसको, मुड़ गया। इसकी फोकल लेंथ एक लाइट रे यहां से जाएगी और ये कहां पर काटेंगे आपको पता है, ये वहां पर काटेंगी जहां इसकी फोकल लेंथ होगी। तो इसकी फोकल लेंथ को मैंने बोला था डबल बनाना है, तो इसका डबल ये हो गया डबल। तो यहां तक की फोकल लेंथ किसकी है, एफ ए की, आई पीस की। अब हमें इसको यहां काटना है, तो इसको पहले से ही आप यहां पर एक डंडा खींच लो ऐसे। अब आपको इस रे को यहां तक ले जाना है बस, तो ले जाओ भाई, ये कट गई रे, ये कट गई रे, थोड़ा और पीछे ले लेंगे तो यहां पर हमारा कट गया। इसको फिर लेंस के ऊपर डालना है, लेंस के ऊपर डाला, यहां से पीछे मोड़ दो और यहां से ले आओ सीधा पीछे। बस याद रखना इसके पीछे बनेगी इमेज। तो ये देखो यहां पर बन गई इमेज, फाइनल इमेज। क्या बनी ये? Final image. क्लियर हो गया सबको? इस तरह फाइनल इमेज बनती है और इसको बोलते हैं आई पीस। और ये होती है फोकल लेंथ किसकी? आई पीस की। और ये होती है फोकल लेंथ ऑब्जेक्टिव पीस की। और पहली इमेज कहां बनेगी? यहां पर एक पहली इमेज बनेगी। ये इमेज इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम करती है। अगर मैं इनके नाम रखूं, देखो स्टैंडर्ड नाम पे आते हैं, ये वाली इमेज पहली बनी थी ए डैश बी डैश, तो याद रखिएगा A dash B dash eye piece के लिए, आई पीस के लिए मतलब दो बार इमेज बनेगी, ऑब्जेक्ट का काम करेगी, ऑब्जेक्ट का कार्य करेगी। ये कितनों को समझ में आया? ए डैश बी डैश इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी और फाइनल इमेज यहां बनेगा। ऑब्जेक्ट यहां रखी थी, इस ऑब्जेक्ट का पहला इमेज कहां बना? ए डैश बी डैश, फिर ये इमेज इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगा आई पीस के लिए, और आई पीस के द्वारा फाइनल इमेज बन जाएगी A double dash B double dash. I hope clear हो गया सबको, सबको क्लियर? सब इमेज बना देंगे।
अच्छा, बर्थडे की बात चल रही है, किस किस का बर्थडे है? रिया तो बहुत बातें करती है क्लास में, पढ़ती नहीं है। पहले लड़की बहुत सीरियस थी पढ़ने में। इसके बाद एक लेक्चर और होगा बस। ओके, आजकल रिया बातें ज्यादा करती है, पढ़ती कम है। The image formed by an object of a compound microscope is question. या तो फिर ये पहले से ही पढ़ चुकी है सब कुछ। दो तरह के बच्चे क्लास में बात करते हैं, ये तो पहले से पढ़ के आएँगे और क्लास में बात करके दूसरे बच्चों को पढ़ने नहीं देंगे, या फिर वो पढ़ ही नहीं रहे हैं। दो तरह के बच्चे क्लास में बात करते हैं, इतना मेरा एक्सपीरियंस। इसका आंसर ढूंढो। The image formed by an objective of a compound microscope is real and diminished, real and enlarged, virtual and enlarged, virtual and diminished. कौन आंसर देगा? Who will answer fast? हो सकता है रिया ने पहले से पढ़ रखा हो, ऐसा भी हो सकता है। और इसका सही आंसर आएगा बच्चों B, real and enlarged, real and enlarged. Objective of a compound microscope, objective ये होता है, ध्यान से देख लीजिए, ये वाला लेंस होता है ऑब्जेक्टिव। तो ये देखो रियल इमेज बनाएगा और इनलार्ज बनाएगा। लेकिन आई पीस की इमेज कैसी होती है? वर्चुअल होती है, डैश डैश डैश, ये देखो डैश डैश डैश, ये वर्चुअल होगी। ये यहां पर कंफ्यूजन हो सकता है आपको, वर्चुअल एंड इनलार्ज्ड, और ये कैसी होगी? रियल और इनलार्ज, इससे तो बड़ी है ना, देखो रियल एंड इनलार्ज्ड। आपने वो मूवी देखी बच्चों three idiots? Three idiots movie में एक होता है चतुर, एक होता है रेंचो। तो जब एग्जाम होने वाला होता है, चतुर क्या करता है, रात को सबके दरवाजों के नीचे से क्या डालता है वो, बताओ? है, है, है। और चतुर ऐसा क्यों करता है? चतुर ऐसा क्यों करता है? वो सोचता है कि और बच्चे ना पढ़ पाए, खुद पढ़ लेता है ताकि वो टॉपर बन जाए। तो ये एक स्ट्रेटजी है। तो थ्री इडियट्स में सीन दिखाया है, तो कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं जो अपने आप तो पढ़ लेते हैं, दूसरे बच्चों को डिस्टर्ब करते हैं, अ, बातचीत करके। हालांकि रिया तो काफ़ी अच्छी लड़की है और शुरू से पढ़ती है हमारी क्लास में, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हम ज़्यादा आ, वो हो सकते हैं, डिस्टर्ब हो सकते हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट ये है कि आप लोग जो है पढ़ाई करें क्लास में। ये क्वेश्चन क्या है? In modern microscope, multiple multi-component lenses are used for both the objective and the eyepiece to improve image quality by minimizing various optical aberrations. आपको पता है एक मोटा लेंस यूज करना बेटर होता है? कौन बताएगा? एक मोटा लेंस यूज करना बेटर है या फिर बहुत सारे पतले लेंस? कौन बच्चा बताएगा? बढ़िया Microscope कब बनेगी? ये सवाल एनडीए में पूछा जा चुका है कई बार। अगर मैं चार लेंस मिलाकर एक Microscope बनाता हूं जिनकी फोकल लेंथ मिलाकर 20 सेंटीमीटर, और उसके बदले में मैं एक ही लेंस यूज करता हूं जिसकी फोकल लेंथ 20 सेंटीमीटर है, कौन सी अच्छी बनेगी, किसका इमेज बेस्ट बनेगा बताओ। बहुत सारे, करण ओनकार वेरी गुड। देखो बच्चों, अगर आप एक लेंस के बजाय बहुत सारे अलग-अलग लेंस यूज करते हो तो आपका इमेज बेटर बनेगा और उसके अंदर एब्रेशंस नहीं आएंगे। एब्रेशंस का मतलब होता है कलर एब्रेशंस, एंगुलर एब्रेशंस। पहले जो कैमरे आते थे उनमें जब फोटो खींचता था कई बार तो चेहरे के चारों तरफ रंग बिरंगी लाइन दिखती थी। आप अपने मम्मी पापा की एल्बम देखना शादी की, ऐसा फोटो दिख सकता है। हालांकि फोटोग्राफर उस फोटो को निकाल देते थे क्योंकि लोग कहते थे हम इसके पैसे नहीं देंगे। एक फोटो बीस पच्चीस रुपए का बनता था। एल्बम में गिने गिनाए फोटो होते थे, 100 फोटो की एल्बम, 150 फोटो की एल्बम। आज तो डिजिटल जमाना है। तो बच्चों ध्यान रखिए कि अगर पुराने कैमरे आप देखोगे उनमें एक मोटा लेंस होता था, उससे क्या फर्क पड़ता था, कलरफुल एब्रेशंस, मतलब फेस के चारों तरफ कलरफुल लाइन दिखना, उसको एब्रेशन बोलते हैं। या नाक मोटा हो जाना और एक नाक लंबा खिंच जाना, कान छोटे हो जाना, इसको बोलते हैं एंगुलर एब्रेशंस। तो ये प्रो-, ये दिक्कत होती थी मोटे लेंस की वजह से। पुराने कैमरे इसके पास होंगे उनको पता होगा, है ना। तो आजकल क्या करते हैं, मल्टीपल लेंस यूज करते हैं। देखो एक के बाद एक लेंस डालकर यूज करते हैं उसको। और ये क्या है, ये है इलेक्ट्रॉन Microscope, जिससे आप वायरस को भी देख सकते हो, बहुत छोटे बैक्टीरिया को देख सकते हो, कोरोना वायरस का फोटो देख सकते हैं आप। कोरोना वायरस का फोटो भी इलेक्ट्रॉन Microscope की हेल्प से ही देखा जा सकता है। और ये बहुत बड़ी होती है, एक कमरे के अंदर फिट होती है, और इलेक्ट्रॉन Microscope बहुत कम संख्या में है। So this is electron microscope. Clear? एक सवाल है मेरा, इसको कौन आंसर देगा? The image formed by an eyepiece of a compound microscope is, अभी बताया था इसका आंसर, अभी आपसे क्वेश्चन का आंसर पूछ रहा हूं, अभी थोड़ी देर पहले इसका आंसर मैंने बताया था आपको। आई पीस वो होता है जो आपकी आंख की तरफ बड़े वाला लेंस होता है। ये आ, आपका ऑब्जेक्ट पीस है, यहां पर ऑब्जेक्ट रखी है, यहां से गई, रिफ्लेक्ट हुई, रिफ्लेक्ट हुई, यहां से सीधी चली गई, यहां पर इसकी आई पीस की होगी, यहां पर टकराएगी ये, यहां से इस तरह आपकी आंखों में जाकर इमेज बन जाएगा फाइनल। और ये इमेज कैसा बनेगा, ये इमेज बनेगा वर्चुअल और इनलार्ज। तो क्या आंसर आएगा, virtual and enlarge, C answer आएगा, वर्चुअल एंड इनलार्ज्ड।
तो आपको रटने की जरूरत नहीं है, फिजिक्स को आप रट नहीं सकते हो, फिजिक्स को आपको समझना पड़ेगा। अब आप कोई भी अगर आपका डाउट हो पूछ सकते हैं मुझसे, आस्क मी एनीथिंग। और अभी मेरी क्लास है, चौदह जनवरी से स्टार्ट किया था हमने, मेरा प्लस कोर्स चल रहा है रोशनी, और सारे बच्चे आइएगा जितने भी प्लस पर बच्चे हैं, ये कोर्स आपके बहुत काम आएगा। जरूरी नहीं कि अगर आपको कोई क्लास बहुत अच्छी लग रही है तो उसका फायदा आपको एग्जाम में मिल रहा होगा, क्योंकि वो टीचर हो सकता है आपको वो सवाल ना दे रहे हो जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं। एग्जाम में अक्सर टफ सवाल आते हैं, तो मैं आपको अपनी प्लस क्लास में सारे वो सवाल करवाने की कोशिश करता हूं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो प्लीज आइए फोर फोर्टी फाइव पर। थ्योरी होंगे, न्यूमेरिकल होंगे, हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे आपको, प्रैक्टिकल वर्कशीट मिलेंगी, डाउट सॉल्विंग क्लासेस भी होती हैं। हर चार क्लास के बाद नेक्स्ट क्लास होगी डाउट सॉल्विंग क्लास। ओके बच्चों, ये है देखिए कैलेंडर, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये क्लास हो चुकी है, इसमें बहुत कम बच्चे आए थे, उनको पता नहीं था। आज सत्रह तारीख की क्लास है हमारी और इसमें लेक्चर टू है ray optics का, फिर उन्नीस तारीख को थर्ड लेक्चर, फिर इक्कीस तारीख को डाउट क्लास, फिर होगा चौथा लेक्चर ray optics का चौबीस तारीख को, फिर वे ऑप्टिक्स का, मतलब हम वे ray optics को पांच लेक्चर में खत्म करेंगे। फिर यहां से ray optics स्टार्ट हो जाएगी। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बैच का नाम है रोशनी बैच। रोशनी नाम क्यों रखा सोच लीजिए आप, रोशनी बैच। अच्छा, करण के पास सोनी का कैमरा है पुराना, रिया के पास ही पुराना कैमरा है। Thank you Riya, welcome. Raghav, founder of ATC army. Unacademy Prodigy program में सबको पार्टिसिपेट करना है एटीसी टेन कोड के साथ, और ये आपका होने वाला है तेईस जनवरी को दस बजे सुबह। Seventh, eight, nine, tenth engineering medical में स्कॉलरशिप मिलेगी एटीसी टेन कोड के साथ। एक बार देकर तो देखो, अरे एक बार देकर तो देखो बच्चों। क्लास इलेवेंथ के मैथ की क्लास क्यों नहीं हो रही है? बहुत जल्दी हो जाएगी। अरमान सैफी आ जाएगा बेटा, चिंता मत करो। शेड्यूल है हमारा जो अभी Prodigy प्रोग्राम चल रहा है उसका शेड्यूल है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। हमने जो Prodigy प्रोग्राम शुरू किया है उसकी अलग-अलग क्लास के हिसाब से अलग-अलग डेट पर टेस्ट होने हैं, तो इसको पूरा जो भी आपकी क्लास हो उसके हिसाब से आप दे दीजिए। टेस्ट से भागिए मत, एटीसी टेन कोड यूज करिए, Prodigy की टेस्ट दे दीजिए। और क्या क्या प्राइज मिलने वाले हैं? प्राइज एक, ये कोई लालच नहीं है, ये आपकी मेहनत का एक, इससे हिम्मत बढ़ती है इंसान की। MacBook Air, Apple iPhone, Apple iPad, rank six to forty के लिए Amazon Echo Dot, rank forty one to hundred Amazon vouchers. इसके अलावा एक से दस रैंक को सौ परसेंट स्कॉलरशिप, ग्यारह से पच्चीस रैंक को पिछहत्तर परसेंट की स्कॉलरशिप, रैंक छब्बीस से सौ को पचास परसेंट की स्कॉलरशिप, रैंक एक सौ एक से दो सौ को पच्चीस परसेंट की स्कॉलरशिप और रैंक दो सौ एक से पाँच सौ को पंद्रह परसेंट की स्कॉलरशिप।
और बच्चों जब भी आपको लगे कि आपकी तैयारी अच्छी हो रही है या आपको ऐसा लग जाए कि मैंने चैप्टर पढ़ लिया, तो आप पिछले सालों के पेपर उठाकर उनको सोल्व करके देखा करो उस चैप्टर को। मान लो किसी बच्चे को लगता है कि मेरा ऑप्टिक्स हो गया, तो आप ना एक काम किया करो, ऑप्टिक्स के सवाल करके देखो सैंपल पेपर के। अगर आपसे हो रहे हैं तो आप ठीक तैयारी कर रहे हो, नहीं तो समझ लो आपका, आपको वो चीज़ पढ़ाई जा रही है जो एग्जाम में आएगी नहीं और आपको लग रहा है कि आपकी तैयारी हो रही है। इलेवेंथ का एक्सपीडिशन बैच दोबारा मैं शुरू करने वाला हूँ। फिजिक्स का अभी चल रहा है बैच हमारा, हम सारे टीचर पढ़ा रहे हैं मिलकर इसमें, तो प्लस कोर्स मेरा इलेवेंथ का आने वाला है एक दो दिन में ही। और CBSE student for class six to twelfth के लिए एक ऑफर चल रहा है इस टाइम इकतीस जनवरी तक। अगर आप बारह महीने का सब्सक्रिप्शन लेते हो, और ये प्लस और आइकनिक वाले बच्चों के लिए है, तो आपको तीन महीने का एक्स्ट्रा और आइकनिक वालों को छह महीने का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा अगर वो A T C ten code use करके इसको लेते हैं तो। इसके अलावा हमारा स्पार्क बैच चल रहा है एक्सपीडिशन के अलावा। स्पार्क बैच में देखिए शालिनी कुमारी, अमीर बासित, आभा चौधरी, अनिता आचार्य और दीपक सर पढ़ा रहे हैं। इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे। लेकिन आप Unacademy का कोई भी कोर्स लेते हो तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप ये कोड जरूर लगाएं, ए टी सी टेन। और ये देखिए मेरी स्पेशल क्लास चलती है जिसमें बहुत भारी संख्या में बच्चे आते हैं। स्पेशल क्लास में हर वेडनेसडे को लेता हूं तीन बजे ट्वेल्थ की और रात को नौ बजे इलेवेंथ की। स्पेशल क्लास में आना ना भूलें जिनके पास प्लस सब्सक्रिप्शन नहीं है। और let's crack it. Thank you very much, love you all, जय हिंद। फोर फोर्टी फाइव पर वेट करूंगा सारे बच्चों का, आ जाना फोर फोर्टी फाइव पर। फोर फोर्टी फाइव, ठीक है बच्चों, आ जाना सारे बच्चे। प्लस क्लास है आज की, Roshni batch. Bye bye Kshitij, bye Riya, bye Kiran Onkar, bye Tejaswi, bye Vijay Meena. Tania क्या बोल रही है, अब जाओ रे। अच्छा रिया बाड़ीवाल, तेजस्वी, रिया पढ़ने पे ध्यान दो बेटा।